वहीं मसौढ़ी में भी पैक्स चुनाव की मतगणना के बाद परिणाम घोषित कर दिए गए, जिसमें चरमा पैक्स से राकेश कुमार निरंजन, बारह पैक्स से सहजानंद शर्मा पैक्स अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए, तो वहीं चरमा प्रबंध समिति सदस्य के लिए अमित कुमार, प्रमोद कुमार चौधरी और दीप नारायण गिरी निर्वाचित हुए। माधुरी देवी भी बारी बीघा पैक्स अध्यक्ष के लिए भी निर्वाचित हुई हैं। बिहार के शेखपुरा जिला से प्रेमी युगल की शादी चर्चा का विषय बन गई है। दरअसल दोनों प्रेमी युगल पिछले तीन महीने से एक दूसरे से प्रेम करते थे और प्रेम के रास्ते में कोई रोड़ा न बने, इसी को लेकर दोनों ने शेखपुरा कोर्ट परिसर में शादी की। वहीं बिहार में छह साल बाद सोमवार की रात भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर पैमाने पर इसकी तीव्रता तीन दशमलव पाँच बताई जा रही है। वहीं PATNA सहित बिहार के कई जिलों में रात नौ बजकर तेईस मिनट पर छह से सात सेकंड तक झटके को महसूस किया गया। PATNA जिले में जमीन से पांच किलोमीटर नीचे इसका केंद्र रहा है। वहीं चाईबासा में एसीसी सीमेंट कंपनी के खिलाफ मजदूरों ने अर्धनग्न होकर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर रहे मजदूरों ने कंपनी के प्रबंधन पर शोषण करने का आरोप लगाया। वहीं प्रदर्शनकारियों का कहना है कि वे इस संबंध में पीएम और सीएम को भी पत्र लिख चुके हैं। मगध विश्वविद्यालय की सीनेट बैठक में 719 करोड़ रुपए के वित्तीय वर्ष का अनुमानित घाटे का बजट पेश किया गया। इस दौरान सीनेट सदस्य नवल किशोर यादव और अनिल सुलभ ने छात्रों की सुविधाओं को लेकर कुलपति को सुझाव दिया। वहीं बैठक में विश्वविद्यालय के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने की भी बात की गई। वहीं बिहार सरकार के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद पश्चिम चंपारण के बेतिया पहुंचे, जहां उन्होंने जिला अतिथि गृह में प्रेस वार्ता आयोजित की। इस दौरान उन्होंने कहा कि चंपारण के सभी प्रमुख धार्मिक और दार्शनिक स्थलों को विकसित किया जाएगा ताकि जिले में पर्यटन को बढ़ावा मिल सके।
रोडें जो हैं उनको भी दुरुस्त करना है और वहाँ जाकर आपका हमारा किचन गार्डन भी बन गया है, नावें भी हैं और उसका सेवार जो है निकाल कर उसको वोट वोट करके चलाना है और बैटरी वाला आपका वो टेबल भी होगा। यहाँ से हम लोग निकलेंगे तो नंदगढ़ जाएँगे, लौरिया, वहाँ से टेबल यात्रा जो यात्री जाएँगे वो।
मैट्रिक के छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है। बिहार बोर्ड को, बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा 17 फरवरी से शुरू होगी। परीक्षा को लेकर सभी केंद्रों पर तैयारी पूरी कर ली गई है। अगर किसी स्टूडेंट्स के प्रवेश पत्र में फोटो में कोई गड़बड़ी है तो उसे आधार नंबर से प्रवेश मिलेगा। इसलिए छात्र जिनके फोटो में गलती है वो आधार नंबर लेकर जाएँ ताकि उन्हें प्रवेश करने में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। आपको बता दें कि 24 फरवरी तक चलने वाली मैट्रिक परीक्षा में लगभग सोलह लाख चौरासी हजार चार सौ छियासठ परीक्षार्थी शामिल होंगे। वहीं मोतिहारी के पिपराकोठी में खेती और पशुधन के विकास के लिए कृषि विज्ञान केंद्र की तरफ से पशु आरोग्य मेला का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन राज्यपाल फागू चौहान करेंगे। पशुधन और किसानों के लिए 70 प्रकार के स्टॉल लगाए गए हैं। मेले का जायजा लेने पहुँचे पूर्व केंद्रीय कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने कहा कि किसानों के खेती और पशुधन के विकास के लिए इसका आयोजन किया गया है। आपको बता दें कि हर साल पशु आरोग्य मेला का आयोजन किया जाता है। वहीं झारखंड के सरायकेला जिला के कुकड़ू प्रखंड में कांग्रेस कार्यालय में नेता शैलेश सिंह की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में झामुमो, RJD और कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। बताया जा रहा है कि 18 फरवरी को कुकड़ू प्रखंड में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का आगमन होने वाला है। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए महागठबंधन के कार्यकर्ताओं के बीच चर्चा की गई। वहीं मोतिहारी के केंद्रीय कारा मंडल में प्रमंडलीय आयुक्त ने दौरा किया, जहाँ उन्हें गार्ड ऑफ माफ कीजिएगा, जहाँ उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर से नवाजा गया। इस मौके पर जिलाधिकारी ने केंद्रीय कारा में चंदन का वृक्ष लगाया और बंदियों के लिए एप्लिक प्रशिक्षण केंद्र का शुभारंभ किया, जिससे कैदियों को रोजगार मुहैया कराया जा सके। वहीं कोरोना संक्रमण के बाद अब धार्मिक और आस्था केंद्रों के लिए धार्मिक स्पेशल ट्रेनों की शुरुआत 12 मार्च से होने वाली है। आपको बता दें कि यह धार्मिक स्पेशल ट्रेन है दक्षिण भारत के विभिन्न धार्मिक स्थलों का भ्रमण करवाएगी। धार्मिक स्पेशल ट्रेन रक्सौल से शुरू होकर समस्तीपुर के रास्ते कन्याकुमारी शहीद जगन्नाथपुरी की धार्मिक यात्रा के को 13 से 14 दिन में पूरा कराएगी। वहीं देश भर में आज सरस्वती पूजा मनाई जा रही है, तो वहीं बिहार की राजधानी Patna समेत कई जिलों में भी वसंत पंचमी के मौके पर जगह-जगह मां सरस्वती की पूजा पूरे हर्षोल्लास के साथ की जा रही है। आपको बता दें कि कोरोना वायरस को देखते हुए इस साल डीजे बजाकर और नाच गाना कर बसंत पंचमी मनाने की इजाजत नहीं दी गई है।
ও রজনী এই ক্যামেরাটাতে আমার ছবিগুলো আছে? হ্যাঁ?
फिलहाल बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, बने रहिए NATION NEWS के साथ। शुक्रिया।